श्री शिवाई नमस्तु ह्यम हर हर महादेव कैसे हैं आप सब नवरात्री के नो दिनों में मां के अलग-अलग रूपों की पूजा की जाती है आज सत्रा अक्टूबर मंगलवार को नवरात्री का तीसरा दिन है और तीसरे दिन मा चंद्र घंटा की पूजा अर्जना की जाती है धार्मिक मानेताओं के अनुसार माता के मस्तिश्क में घंटे के आकार का अर्ध चंद्र है इसलिए इनका नाम चंद्र घंटा है इनके चंड भयंकर घंटे की ध्वनी से सभी दुष्ट दैत्य दानों और राक्षिशों के शरीर का नाश होता है देवी मा की कृपा से व्यक्ति के समस्त पाप और बाधाईं समाप्थ हो जाती है और देवी की कृपा से ही व्यक्ति प्राकर्मी और निर्भयी बन जाता है अगर व्यक्ति मानसिक, शारिरिक और आर्थिक संकट से मुक्ति पाना चाहता है तो उसे देवी मा को तीसरे दिन गाय के दूद से बनी मिठाईयों का भोग लगाना चाहिए ऐसा करने से देवी मा प्रसन हो जाती है माता को प्रसन करने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिए नवरात्री के तीसरे दिन मा को लाल रंग के फूल या तांबे का एक सिक्का या फिर तांबे की ही कोई भी वस्तू हलवा या मेवे आदी का भोग लगाना है देवी मा की विदिवत पूजा करनी है पूजा करने के बाद इस तांबे के सिक्के को अपने पास या तो अपने पर्स में रख ले या फिर इस पर छेद कराकर इसे धागे में पिरोकर अपने गले में पहन ले यह उपाय करने से देवी मा का आशिरवाद आप पर हमेशा बना रहेगा वे आपका भंडार हमेशा धन धान्य से भरा रहेगा दूसरे उपाई में नवरात्री के नो दिनों तक लगातार आपको माता रानी के सामने आसन बिचा कर बैठना है उसके बाद एक पान के पत्ते पर केसर रखकर आपको दुर्गा स्त्रोत और दुर्गा नामावली का पाठ करना है ऐसा सरलसा उपाई करने से आपकी जीवन में सदव सुक शान्ती बनी रहेगी धन धान्य से आपका भंडार भर जाएगा आपके पास इतना धन आएगा कि आपकी साथ पीड़ियां आराम से बैठ कर खाएगी घर में सकारात्मक उर्जा का प्रवा होगा आपके लिए तरक्की के दुआर खुल जाएगे तीसरे उपाई में नोक्री में सफलता पाने के लिए आर्थिक संपनता के लिए देवी मा को प्रसन करने के लिए उनके सामने आसन बिछा कर बैठना है बैठने के बाद अपनी मनोकामना बोलते हुए उन्हें कमल की माला अर्पित कर दें या फिर कमल की पंखडियों पर माखन मिश्री का भोग लगा कर मातारानी को अर्पित करें या फिर 48 लोंग और 6 कपुर की आहूती दें यह सरलसा उपाय करने से आपकी जो भी मनो कामना है वह अवश्य ही पूरी होगी चोथा उपाय है तीसरे दिन किया जाने वाला एक और सरलसा उपाय है इसके लिए आपको केले के पेड की पूजा करनी है पूजा करने के लिए सबसे पहले केले के पेड के सामने आसन बिठा कर बैठ जाए बैठने के बाद केले के पेड की जड में रोली, चावल, फूल और जल अरपित करें और यह पूजा रोजाना करें और नौमी के दिन केले के पेड़ की थोड़ी सी मिट्टी लेकर अपनी तिजोरी में रख लें यह उपाय करने से आपकी जीवन में सदव आर्थिक संपन्ता बनी रहेगी ऐसे ही महत्पूर्ण और लाबदायक उपाय और जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जैम आता दी जरूर लिखें